नमस्कार इंडिया मैं हो गौर्व आप देख रहे हैं ट्रिक्स एक्सपोर्ट दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ आपको कि अगर आप आप अनलाइन अपने स्टेट बाइंक ऑफ इंडिया का एकाउंट एस्टेटमेंट या फिर कह सकते हैं कि पासबू अगर आप चाहते हैं तो कैसे निकालेगे सबसे पहले दोस्तो मैंने आपको पहले के वीडियो में बताया था कि कैसे आप ऑनलाइन रेजिस्टेशन करेंगे इंटरनेट बैंकिंग के लिए आज मैं बता रहा हूँ आपको कि कैसे आप घर बैठे अपने पूरे स्टेटमे को निकाल सकेंगे यह स्टेटमेंट दोस्तो कई जगा आपसे मांगा जाता है जैसे कि आपको कह सकते हैं कि pen card बनाएंगे तब भी मांगा जाएगा आप अगर dmat एकाउंट खोनना चाहेंगे ओनलाइन सेयर खरिदने के लिए उसमें भी मांगा जाएगा आप itr फाइल करत पहला डूसर आप यहां पर इसको क्लिक कर देना है इसको जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों यहां देखिए आपका पूरा डीटेल आ गया उसके निचे आपको यहां पर आना है निचे आने के बाद दोस्तों यहां पर देखेंगे दो-tiny options मिलता है बाइडेट, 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 लास्टिक्स मन्थ और फाइनसीय लिया ठीक है तो अगर आप बाद लिजे तिथी बाई तिथी लेना चाहते हैं बाइडेट के एकजामपल मैं अपने चाहता हूं जैसे कि मान लिजे मैं चाहरा हूं कि मुझे 2020 से दे जन्वरी से के पहले तारिक से यहां मैं आज कर दिया साथ तारिक या एक एक 2020 से मैंने कर दिया 2022 तर ठीक है ऐसे भी ले सकता हूं यह आपको कैसे देगा यहां दिखा भी देगा दूसरा आप इसको PDF फॉर्म में चाहते हैं कि आपकी कंप्यूटर में या मॉबाइल में भी सेव रहा है द डिग लॉकर में अपलोड करना है ठीक है तो आपको सिंपली जो ऑप्शन पसंद है वो कर लिजिएगा दूसरा है बाइमन्थ मन्थ के इसाब से आप ले सकते हैं तीसरा है लास्ट शिक्स मन्थ आज कर देट से आच चाहा हुथा है फाइनश ययर के कौन से यर कर देना च तो State Bank of India के online internet banking से जुड़े और भी वीडियो या फिर और भी इस तरह के financial video business ideas के लिए सब्सक्राइब कर लिजे हमारे चैनल को पहली बार आया है तो और वीडियो को लाइक करके अपना प्यार ज़रू दे दोस्तों आगले वीडियो में और भी यहां जितने भी topic आपको दिख रहे हैं जैसे कि payment transfers, bill payments, deposit investment, e-tax, e-services, request and inquiries, useful links, यह सब profile statement, pending statement, spend analyzer यह जितनी चीजे हैं उस पर हम विस्तार से चर्चा करेंगे topic by topic जिससे कि आपको confusion ना हो और आपको पूरी तरीके से हम aware करेंगे educate करेंगे ठीक है तो आपने जानकारी को हम साजा करेंगे तो फिर मिलते आगले वीडियो में तब तर के लिए आपने अपने भारावा ख्याल रखेंगे जय हिंद जय भारत